आज मैं शेयर करने वाले हूँ रक्षाबंधन स्पेशल मोतीचूर के लड्डू। इसे बूंदी लड्डू या मिहिदाना लड्डू भी बोला जाता है। इस लड्डू को हम बिना बेसन, बिना बूंदी तले, बिना झारा केवल 10 मिनट में तैयार करेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखें बिना स्किप किए। और अगर आपको मेरी मेहनत और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फिर चलिए बिना किसी देरी के बहुत ही स्वादिष्ट मोतीचूर के लड्डू बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चाशनी तैयार कर लेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे 1 कप यानी 200 ग्राम चीनी लिया है। चीनी को हम कढ़ाई में डालेंगे और मैंने यहाँ पे जिस कप से चीनी मेज़र किया है वो 240 ml वाला कप है। और 1 कप चीनी के लिए इसमें हम आधा कप पानी ऐड करेंगे। गैस को ऑन करेंगे और चीनी को पानी में अच्छे से घुलने देंगे। मोतीचूर के लड्डू के लिए हमें एक तार या दो तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, हमें बस इतना चाहिए कि चीनी पानी में अच्छे से घुल जाए। जब तक चाशनी हमारा बन के तैयार होता है तब तक हम आगे की प्रिपरेशन देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे जो रेडीमेड मिहीदाना आता है, मैंने यहाँ पे एक पैकेट यानी कि 200 ग्राम मिहीदाना लिया है। आपको ये किसी भी किराने की दुकान में इजीली मिल जाएगी। सबसे पहले हम पैकेट को खोल के मिहीदाना को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अगर आपको मिहीदाना की रेसिपी जाननी है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं उसकी भी रेसिपी ज़रूर शेयर करूंगी। इधर चीनी पानी में अच्छे से घुल चुकी है और चाशनी भी तैयार है। अब हम चाशनी को एक बार चेक कर लेते हैं। चाशनी को छूने से हल्का सा चिपचिपापन यानी कि ऑयल जैसा फील होना चाहिए। अब हम इसमें एक चुटकी ऑरेंज और रेड फूड कलर ऐड करेंगे। हलवाई लोग मोतीचूर के लड्डू में इसी तरह से दो कलर ऐड करते हैं, इससे लड्डू का कलर जो है बहुत ही अच्छा आता है। अब हम चाशनी में मिहीदाना ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पे लो टू मीडियम पे रखेंगे और इसे तब तक चलाएंगे जब तक कि मिहीदाना जो है वो चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब ना कर ले। अभी जैसे फेस्टिवल का टाइम चल रहा है, राखी के बाद 15 अगस्त या फिर जन्माष्टमी आने वाला है, तो आप इस मोतीचूर के लड्डू को बना के एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। फेस्टिवल के मौके पे घर में इतने सारे काम होते हैं कि मिठाई वगैरह के लिए घंटों टाइम निकालना मुश्किल होता है और इस तरीके से बिना घंटों मेहनत किए घर में आसानी से केवल 10 मिनट में हम मिठाई बना के तैयार कर सकते हैं।
और लड्डू की तो बात ही अलग है, क्योंकि ये घर में बड़ों से लेकर बच्चों तक सभी को बहुत पसंद होते हैं। इसे चलाते हुए 3 से 4 मिनट हो गया है और मिहीदाना जो है वो चाशनी भी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसमें 1 बड़ा चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। इससे लड्डू का जो स्वाद है और भी बढ़ जाएगा। और हलवाई जैसे मोतीचूर के लड्डू बनाते हैं उसी तरह हम इसमें 2 बड़ा चम्मच मगज के दाने ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। अगर आपको मिठाई में इलायची का फ्लेवर पसंद है तो आप इसमें इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आपको घी नहीं पसंद है तो आप इसमें घी को भी टोटल स्किप कर सकते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। अब मिहीदाना जो है इतना ठंडा हो गया है कि इसका हम इजीली लड्डू बना सकते हैं। इस तरीके से हम मुट्ठी भर मिहीदाना लेंगे और हल्का सा इस तरीके से दबाते हुए लड्डू बना लेंगे। मिहीदाना जो है वो हमें पूरा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो लड्डू अच्छे बनेंगे नहीं। और लड्डू आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा बना सकते हैं। और मेरा पहला लड्डू बनके तैयार है। आप देख सकते हैं लड्डू देखने में कितना ही स्वादिष्ट लग रहा है और खाने में तो उससे भी स्वादिष्ट बना है। और जैसे हलवाई लोग बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बना है। अब हम लड्डू को सर्व कर लेंगे। आप आने वाले फेस्टिवल के मौके पर इस मोतीचूर के लड्डू को ज़रूर बनाएं घर पर। और जिनको मिठाई वगैरह बनाना नहीं आता है वो भी इस मोतीचूर के लड्डू को बिना किसी झंझट के आसानी से बना सकते हैं। अब मैं आपको एक लड्डू सामने से तोड़ के भी दिखाती हूँ। आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लड्डू कितने ही स्वादिष्ट बने हैं। आपको मेरे आज की ये रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ।